दोस्तों नमस्कार, educated Himalaya की एक और वीडियो में आपका स्वागत है। मैं बात कर रहा हूं 27 सितंबर 2020 को हुए सेक्रेटरी और एग्जीक्यूटिव ऑफिसर के एग्जाम की। इसका जो सबसे पहला सेक्शन था, हमने मैथ्स सेक्शन सॉल्व किया, वो वीडियो मैं पहले ही अपलोड कर चुका हूं, आप हमारे चैनल पर इसको देख सकते हैं। अब जो मैं बात करने वाला हूं वो मैं बात करने वाला हूं करंट अफेयर्स की। करंट अफेयर के लगभग 25 जो क्वेश्चन थे वो आए थे। अब मैं जो सीरीज सॉल्व करने वाला हूं वो है सीरीज सी। आप आपकी आपकी जो भी सीरीज है उसमें करंट अफेयर का सेक्शन निकाल लीजिए। सबसे पहले अगर मैं सी में बात करूं तो सेवेंटी फिफ्थ जो क्वेश्चन है वहां से करेंगे। पहला जो सवाल है वो है रायसीना डायलॉग 2020 के बारे में। इंडिया ने एक मेमोरेंडम साइन करा ग्रीन स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप के साथ, पार्टनरशिप का, वो कौन सी कंट्री के साथ साइन करा? तो इसका जो सही आंसर है वो करा था हमने डेनमार्क के साथ साइन। अब उसके बाद अगला जो सवाल था वो बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल था, वो था निधि कंपनीज क्या होती है। तो निधि कंपनीज में यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस दिए थे और लास्ट में एक ऑप्शन था ऑल ऑफ these. तो आपको ये बात याद रखना है, they receive deposits from lending to its members only for their mutual benefits, ये भी होता है। दूसरा नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज तो होती ही है, और दूसरी बात है वो शेयर होल्डर्स जो होते हैं उनके सिर्फ उन्हीं के साथ करते हैं। तो इसका जो सही आंसर होना था वो था answer D, all of these. उसके बाद आया था कि भूमि राशि पोर्टल। तो भूमि राशि पोर्टल जो था एक्चुअली ये लॉन्च किया गया था 2018 में रोड ट्रांसपोर्ट मिनिस्ट्री और हाईवेज के द्वारा। दूसरी बात थी कि इसको इंटीग्रेट किया गया था पब्लिक फाइनेंस मैनेजमेंट का। अगर आपने तीन में से दो भी कर लिए होते तो आपको यहाँ पर जो सही आंसर था वो रिलेटेबल मिल जाता, क्योंकि यहाँ पर बताना था which is not related to Bhumi portal. तो करंट करेक्ट आंसर है it is related to maintenance and revenue records, ये इसका इससे रिलेटेड नहीं है। तो हमने यही बताना था कौन सा रिलेटेड नहीं है। उसके बाद रोपेक्स, रोपेक्स जो एक सर्विस थी वो फेरी सर्विस थी मुंबई और मांडवा के बीच, ये आपको बताना चाहिए। इनमें से अगर आपको दो भी पता होते तो आपको पता चल जाता कि इसका आंसर है ऑल ऑफ these, यानी कि डी। उसके बाद इंडिया के फर्स्ट सीडीएस, 79 सवाल है, सीडीएस कौन थे? जनरल बिपिन रावत, इसका आंसर डी है, ये भी आपने I hope mark कर दिया। उसके बाद Surya Kiran joint military exercise थी, वो किसके साथ होती है? वो होती है नेपाल के साथ। उसके बाद first women pilot of Indian navy Shivangi Swaroop, इसका आंसर है ए, एटी फर्स्ट। एटी सेकेंड के बाद बात करते हैं एटी सेकेंड की, तो एक्सपोर्ट की प्रमोशन करने के लिए खादी गवर्नमेंट को कौन सा टैग दिया है खादी के लिए गवर्नमेंट ने? तो इसका नाम है एच एस टैग। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं एच एस टैग का क्या मतलब है। अगला जो सवाल है वो है करतारपुर कॉरिडोर कौन से दो गुरुद्वारे को लेता है? तो यहां पर आपको है आंसर इसका बी सही है। एटी फोर्थ तवांग फेस्टिवल ये होता है अरुणाचल प्रदेश में, आंसर डी करेक्ट है। उसके बाद जो हमारी नई एजुकेशन पॉलिसी है उसका ड्राफ्ट किसने तैयार करा, वो है बी के कस्तूरी रंजन कमेटी। उसके बाद पूर्वोदय जो स्कीम है वो किससे रिलेटेड है, वो है स्टील से रिलेटेड। स्वच्छ स्वच्छ निर्मल तट अभियान, तो यहाँ पर ये जो है क्लीनलीनेस ऑफ बीचेस के बारे में, इसमें हमने 50 बीचेस आइडेंटिफाई करे, उनको क्लीन करना है। दूसरा अवेयरनेस तो कोस्टल इकोसिस्टम का है ही, अगर ये दो सही आपने कर दिए तो ऑल ऑफ these यहाँ पर अगेन आंसर हो जाएगा डी। उसके बाद टैक्स सागर क्या है, ये एक ऑनलाइन पोर्टल सिस्टम है, ये भी आंसर ए आपको देख लेना चाहिए था। उसके बाद यूएन हैप्पीनेस रिपोर्ट 2020, तो यूएनएस यूएन की जो हैप्पीनेस रिपोर्ट थी उसमें एक सौ छप्पन जो कंट्रीज था उनका सर्वे किया गया। इंडिया का जो रैंक था वो 144 था, तो ये करेक्ट है, ठीक है, यहाँ पे बताना नॉट करेक्ट. दूसरी Finland is the happiest state, तो ये भी हो गया, ये भी करेक्ट है। उसके बाद यहाँ पर है, अगर आप देखें तो हम एक सौ छप्पन में हमारा रैंक 144 है, तो ऑब्वियसली हम बॉटम 15 में है, इससे पहले हमारा रैंक जो था वो इससे बेहतर था। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है इसका सी होगा, क्योंकि इंडिया की जो रैंकिंग है वो नेबर से बेटर नहीं है, बहुत सारी जो नेबरिंग कंट्रीज है उससे हम पीछे है, जैसे भूटान से पीछे है, नेपाल से पीछे है, और इवन पाकिस्तान से भी हम पीछे है हैप्पीनेस में। उसके बाद doomsday vault, doomsday vault क्या है, ये एक वॉल्ट है जो लगभग कहाँ पर सिचुएटेड है, नॉर्वे और नॉर्थ पोल के बीच में, ये करेक्ट है। दूसरा यहाँ पर है कि वैरायटी ऑफ सीड क्रॉप्स को हम प्रिजर्व करते हैं, तो यहाँ पर भी ऑल ऑफ these इसका सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद मेकोंग गंगा जो कॉर्पोरेशन है उसके कौन-कौन मेंबर नहीं है, इंडिया उसका मेंबर है, म्यांमार है और वियतनाम भी है, नेपाल इसका मेंबर नहीं है, तो correct answer would be Nepal. अगला जो सवाल है यहाँ पर आपको बताना था कौन कौन से सीईओज है कौन कौन सी कंपनीज के। सुंदर पिचाई अगर आपको पता हो तो डी, शांतनु नारायण अडोबी के सीईओ है, सत्य नडेला सबको पता हो गया माइक्रोसॉफ्ट के, तो फिर एक जो बच गया वो सैंडिस्क के हो जाते हैं, तो correct answer would be B. Statue of Unity को एट्थ वंडर घोषित किया गया रिसेंटली, नाइन्टी थर्ड सवाल की बात कर रहा हूँ, सीरीज सी को हम कर रहे हैं। तो कौन सी international organisation, Shanghai corporation union यानी कि एससीओ ने। और 2023 का जो हॉकी वर्ल्ड कप है वो कहां पर होगा, वो होगा इंडिया में। उसके बाद which district of PoK is considered by India as part of Jammu and Kashmir union territory. तो बेसिकली हम क्या करते हैं, हम पूरे के पूरे पीओके को भारत का हिस्सा करते हैं। तो यहाँ पर ये जो सारी डिस्ट्रिक्ट्स हैं, मुजफ्फराबाद, पीओ आज़ाद कश्मीर जिसको पाकिस्तान बुलाता है, हम पीओके बुलाते हैं, उसकी कैपिटल है मीरपुर भी है, पुंछ रजौरी का जो सेक्टर है वो वाला भी है। तो I guess जो आंसर होगा वो ऑल ऑफ these होना चाहिए। उसके बाद साइक्लोन हगिबिस वो जापान में आया था, नाइन्टी सिक्स्थ क्वेश्चन का आंसर है। उसके बाद सर क्रीक जो डिस्प्यूट है ये गुजरात के वेस्ट में है, it is between India and Pakistan, तो आंसर जो करेक्ट है वो पाकिस्तान यहाँ पर होगा, यानी कि बी होगा। अगला जो सवाल है एस फोर हंड्रेड डिफेंस सिस्टम, जिसकी वजह से हमसे यूएसए नाराज हो गया था कि हमसे खरीद लीजिए, हमने खरीदा है किससे, रशिया से, जो आंसर है वो डी है इसका करेक्ट। उसके बाद नाइन्टी नाइन्थ सवाल जो एम सिक्सटी सी हॉक है और दूसरा A sixty A H sixty four E attack helicopter, जिसको अपाचे भी कहते हैं हम, तो वो जो हमने लिया है वो संयुक्त राज्य अमेरिका यानी यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका से। अगला जो सवाल है, लास्ट सवाल करंट अफेयर का, what is the current status of India in Indian Ocean. बहुत सारे लोगों ने गलत किया होगा क्योंकि हमें लगता है कि इंडियन ओशन है तो इंडिया होगा ही, पर हम इसके सिर्फ ऑब्जर्वर मेंबर है, तो इसका करेक्ट आंसर is B. हम इसके मेंबर नहीं है, ना ही हम चेयरमैन है, तो correct answer is B observer. तो इस वीडियो में बस इतना ही। इस अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। Thank you so much.